मम्मी आपने मुझसे जूट बोला क्या जूट बोला पेटा? आपने मुझसे बोला कि तेरी छोटी बहन एक परी है हां भो तो है तो जब मैंने उसे छच्चे मीचे फैका तो ऊड़ी क्यो देखो तलाक के बाद लड़का मेरे साथ रहेगा ओ हेलो बच्चा मेरे साथ रहेगा ओ हो हो मटका मेरा दूद मेरा थोड़ी सी दही के डाल दी पूरा पनीर तेरा तेथे कुर्बानी करंगे एकला तकाल दो सासनू एक कुर्मानू एक सांडूलू एक बेलीनू तया पसलियां चर्बी ।चर्बी बृञा दो वेचे कोईगा नई चर्बी ने कर्वानी स्वाब ते तेरी सासनू चर्बी नी लागती धड़कन है कहीं जिन्हें कहीं जान कहीं है तुम जान हो मेरी तुम्हें मालूम नहीं है ये चान्द नीए वतन सबसे उपर तेरा नाम है आई है ये कसंद आई है बाखुदा सुले तुशमन डक्टर साथ मुझे एक बीमारी हो गई है क्या बीमारी हो गई है सोने के बाद नीन नहीं आती खाने के बाद भूक नहीं लगती काम करूं तो ठक जाता हूँ सारी राप धूप में बैठो ठीक हो जाओगी पपू बेटा तुम कार पर स्कूल आते हो जी सर पताओ कार डीजल पर है या पेट्रोल पर सर ना तो पेट्रोल पर है और ना ही डीजल पर अच्छा फिर किस पर जी किस्तों पर पपू बेटा खड़े हो जाओ जी सर बोलो तुमारे घर पे सबसे छोटा कौन है जी मेरे पापा अच्छा पर वो कैसे क्योंकि वो अभी तक मम्मी के साथ ही सोते हैं अच्छा नहीं बताओ वो कुण सी चीज से जब तुम रोज तो देख सकते हो पर तोड नहीं सकते मैं नहीं बताओंगा बोलो ना प्लीज तेरा मूँ अच्छा मेरे काल सुनो जीज स्याती हो रही सी तुसी की कारे सी मैं आपनी वारी दा इंतजार माला जी मेरे को दो सोर भी आज़े तो दो सुर भी आज़े किने बड़े पांसो ओके में जी मैं तरी मनी तो भी मेरी मान ना ममी उमी कल रात को ना मेरे साथ एक जादू हो गया क्या हो गया बेटा जैसे ही मैंने वोश्रूम का दरवाजा खूला ना तो लाइट एक दम से चालू हो गई और ठंडी ठंडी हवा आने लगी बेव को और चेतन तेरा भाई आज कल क्या कर रहा है यहर उसने एक दुकान खोली थी पर अब वो जेल में है अच्छा वो क्यों? दुकान हथोड़े से खोली थी ना चेतन बेटा खड़े हो जाओ जी मैम बताओ नाड़े को इंगलिश में क्या कहते हैं? मैम पी एचड़ी वो कैसे? पजामा होल्डिंग डिवाईस अर मैं तेरे ते ड्रेस ता को नी? तू मेरे ते ड्रेस है पहली बर जब तू मने देखना आया च्यार पांच लोगा ने लेका आया था अर जब तू मने ब्यान आया दो सो लोगा ने लेका आया था और मने देख मने एक ली आगी एक जानके कार नहीं ना आये पता भी इसी अम्मी ने आना आजे तेरी अम्मी ते हर दूसे दिन आ जानती यार वगर तूसी हर किसे नप पैरास लूप कार दे अच्छा दोस्तों आज मैं तुम्हें ग्यान की बात बताता हूं अच्छा चल ठीके बता जहां तुम्हारी इज़त ना हो ना वहां कभी मत जाना अबे तो कहना क्या चाता है अब हम अपने घर भी ना जाएं क्या डियार अभी अभी खबर आई है कि 2020 में ना दुनिया खतम हो जाएगी नहीं भाई ऐसा नहीं होगा वो क्यों मैंने कली नहीं वाशिंग मशीन खरी दिये उसकी गरंटी 2024 तक की है